अच्छा सुनो, online shikshan में स्वागत है आपका। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना, और कर लिए हैं तो सब्सक्राइब कर दो, घंटी का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलना, और जल्दी से नोटबुक लेके बैठ जाओ, साथ साथ नोट्स भी बनाना है, पेपर में अच्छे नंबर लाना है। तो चलो आज के टॉपिक की करते हैं धमाकेदार शुरुआत।
Hey guys, welcome back. आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं अनुपयोग या एप्लीकेशन के आधार पर कंप्यूटर के प्रकार। दोस्तों, कल की वीडियो में हमने जाना था कंप्यूटर के प्रकार, आकार और क्षमता के आधार पर कौन-कौन से हैं, और मैंने आपको एक बार रिवीजन करवा देना है कि कौन-कौन से थे। Micro computer, mini computer, mainframe computer और सुपर कंप्यूटर, इनके बारे में हम जान चुके हैं। आज की वीडियो में हम संचालन आधारित या फिर हम कह सकते हैं अनुपयोग पर आधारित कंप्यूटर के प्रकार के बारे में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, इन्हें तीन टाइप्स में डिवाइड किया गया है एप्लीकेशन बेस्ड कंप्यूटर्स को। वो कौन-कौन से हैं? सबसे पहला नाम आता है एनालॉग कंप्यूटर का। तो हम यही जानेंगे बिल्कुल पिक्चर्स के थ्रू कि किस तरह के दिखाई देते हैं एनालॉग कंप्यूटर, इनकी क्या खास बात होती है। उसके बाद हम जानेंगे digital computer and then hybrid computer. तो दोस्तों, संचालन के आधार पर कंप्यूटर का वर्गीकरण तीन प्रकार से होता है, एनालॉग कंप्यूटर, डिजिटल कंप्यूटर और हाइब्रिड कंप्यूटर। ये आपको याद रखना है। अब चलिए एक एक कर तीनों को समझते हैं। एनालॉग कंप्यूटर क्या होता है और कैसे होते हैं, सबसे पहले हम यही देखेंगे। दोस्तों, एनालॉग कंप्यूटर एक ऐसी मशीन है जो आंकड़ों को एक भौतिक मात्रा, दाब, तापमान, लंबाई, ऊंचाई आदि को दर्शाता है। यह आंकड़े सतत लगातार परिवर्तित होते रहते हैं। एनालॉग कंप्यूटर की कार्यक्षमता तेज होती है। इनका परिणाम हमें ग्राफ आदि के रूप में प्राप्त होता है। एनालॉग कंप्यूटर आंकड़े स्टोर नहीं कर सकते। ये देखना याद रखने वाली बात है कि एनालॉग कंप्यूटर की क्या कमी थी कि ये अपने पास आंकड़े या फिर कह सकते हैं डाटा को स्टोर नहीं कर सकते थे। इनका उपयोग तकनीक, विज्ञान, शिक्षा आदि के क्षेत्रों में किया जाता है। और एनालॉग कंप्यूटर का आपके सामने एग्जाम्पल है, जैसे थर्मामीटर हम यूज़ करते हैं तो वो किसका एग्जाम्पल है? एनालॉग कंप्यूटर का। थर्मामीटर को हम एनालॉग कंप्यूटर कह सकते हैं। क्यों कह सकते हैं? क्योंकि हमने अभी इसकी विशेषता की बात करी कि भौतिक मात्रा का मापन करते हैं, जैसे दाब, तापमान, लंबाई, ऊंचाई इत्यादि। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इमेज के थ्रू देखते हैं कैसा है एनालॉग कंप्यूटर। एनालॉग कंप्यूटर दिखने में कुछ इस प्रकार के थे, आप देख सकते हैं, और ये यूज़ किए जाते थे ताप मापने के लिए या दाब मापने के लिए, इस तरह की भौतिक इकाइयों के मापन करने के लिए ये कंप्यूटर यूज़ किए जाते थे।
इसीलिए और इनकी एक जो मैंने अभी आपको बात बताई है कि इनकी डाटा स्टोर करने की कैपेसिटी नहीं होती थी, इसलिए ज़्यादा दिनों तक नहीं चले। अब देखते हैं इसके बाद कौन से कंप्यूटर आते हैं। डिजिटल कंप्यूटर क्या होते हैं? डिजिटल कंप्यूटर आपके एग्जाम में बिल्कुल पूछा जाता है कि डिजिटल कंप्यूटर और अभी जो हमने पढ़ा एनालॉग कंप्यूटर किसे कहते हैं, या फिर आपसे ये भी पूछ लिया जाता है कि अनुप्रयोग के आधार पर कंप्यूटर को कितने भागों में विभाजित किया गया है, या फिर आपसे ये भी पूछ लेते हैं कि अभी जो हम आगे पढ़ने वाले हैं super computer, hybrid sorry hybrid computer, तो वो किस तरह का कंप्यूटर होता है। तो दोस्तों हम बिल्कुल एक एक पॉइंट क्लियर करते हुए चलेंगे। सबसे पहले अब हम देखेंगे डिजिटल कंप्यूटर क्या होता है। कंप्यूटर के प्रकार में दूसरा नाम आता है डिजिटल कंप्यूटर का। वे डिजिटल सर्किट का उपयोग करते हैं और इन्हें दो स्टेट्स में संचालित करने के लिए डिज़ाइन किया गया है, अर्थात बिट्स 0 और 1 वे ऑन और ऑफ राज्यों के अनुरूप है। ठीक है, 0 ऑन के लिए दर्शाया जाता है और 1 ऑफ के लिए। कंप्यूटर पर डेटा 0S और 1S की एक श्रृंखला के रूप में दर्शाया जाता है। कहने का अर्थ ये है कि बाइनरी डिजिट्स में इसमें डाटा दर्शाया जाता है। डिजिटल कंप्यूटर जटिल संगणन, संगणना के लिए उपयुक्त है। जितनी भी ज़्यादा आप कह सकते हैं कि टफ कैलकुलेशन होती है उसको सोल्व करने के लिए डिजिटल कंप्यूटर का यूज़ किया जाता है और high processing speed digital computer की होती है। वे प्रोग्राम करने योग्य होते हैं। डिजिटल कंप्यूटर या तो सामान्य प्रयोजन के कंप्यूटर या विशेष उद्देश्य वाले होते हैं। सामान्य प्रयोजन के कंप्यूटर, जैसा कि उनके नाम से पता चलता है, विशिष्ट प्रकार के डेटा प्रसंस्करण के लिए डिज़ाइन किए जाते हैं, जबकि सामान्य प्रयोजन के लिए कंप्यूटर सामान्य उपयोग के लिए लिए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ें थी कुछ डिजिटल कंप्यूटर की। अब एक तरह से देखा जाए, अगर हम पिछले के कंपैरिजन में, एनालॉग कंप्यूटर के कंपैरिजन में डिजिटल कंप्यूटर को देखें तो इनकी हाई प्रोसेसिंग स्पीड थी, ये अपने अंदर डाटा को स्टोर कर सकते थे और ये किस तरह से आउटपुट निकालते थे या फिर कह सकते हैं कि किस तरह से डाटा स्टोर करते थे, ये करते थे ज़ीरो और वन, मतलब बाइनरी नंबर्स की फॉर्म में। अब देखते हैं दिखने में कैसे थे डिजिटल कंप्यूटर। तो दोस्तों आपके सामने इमेज है डिजिटल कंप्यूटर की। ये इस तरह से होते थे, दो कामों के लिए बनाया जाता था इन्हें, सामान्य और विशिष्ट। ठीक है फ्रेंड्स, आपके सामने इमेज है डिजिटल कंप्यूटर की। अब चलते हैं अगले कंप्यूटर की ओर जिसका नाम है हाइब्रिड कंप्यूटर।
दोस्तों जैसे जैसे आवश्यकता बढ़ती जाती है हम नए नए आविष्कार करते रहते हैं, तो इसलिए पिछले कंप्यूटर जो थे उनकी कमियों को देखते हुए आगे और डिज़ाइन तैयार किए गए। इस तरह से कंप्यूटर के टाइप्स आगे बढ़ते जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इसलिए अब उसके बाद क्या बनाया गया, हाइब्रिड कंप्यूटर। ये किस तरह से थे? हाइब्रिड कंप्यूटर कंप्यूटर के प्रकार में तीसरा नाम आता है। ये कंप्यूटर डिजिटल और एनालॉग कंप्यूटर दोनों का एक संयोज संयोजन है। जैसे हमने पढ़ा एनालॉग और डिजिटल कंप्यूटर के बारे में, ये उन दोनों के दोनों को ही मिला करके बनाया गया है। ठीक है, ये आपको लिखना है अगर आपसे पूछ लिया जाए कि डिजिटल कंप्यूटर क्या, हाइब्रिड कंप्यूटर क्या होता है, तो ये कंप्यूटर डिजिटल और एनालॉग कंप्यूटर के संयोजन से बना है। इस प्रकार के कंप्यूटरों में डिजिटल सेगमेंट, डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल के रूपांतरण द्वारा प्रोसेस और कंट्रोल किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, हमने क्या जाना कि हाइब्रिड कंप्यूटर डिजिटल और एनालॉग दोनों को ही मिला करके बनाया गया है। आगे देखते हैं किस तरह से दिखाई देते हैं हाइब्रिड कंप्यूटर। तो ये आपके सामने इमेज है हाइब्रिड कंप्यूटर की। दोस्तों ये बड़े-बड़े ऑपरेशंस के लिए यूज़ किए जाते हैं हाइब्रिड कंप्यूटर, और जितने भी विशिष्ट कार्य होते हैं उन सब के लिए इनका प्रयोग किया जाता है। क्योंकि एक तो आप कह सकते हैं कि जैसे एनालॉग कंप्यूटर की क्या खास बात थी कि वो बड़ी से बड़ी गणना बहुत जल्दी से कर देता था, तो वो खासियत इसमें ली, ले ली गई। उसके बाद हमने जाना डिजिटल कंप्यूटर की क्या खासियत थी कि वो बाइनरी डिजिट्स में अपना डाटा स्टोर करता था और इसकी प्रोसेसिंग स्पीड बहुत हाई थी। तो दोनों की क्वालिटीज़ को मिलाकर के बनाया गया हाइब्रिड कंप्यूटर, और वो आपके सामने है कि वो दिखने में कैसा होता है। तो आज की क्लास में हमने यही सीखा कि कंप्यूटर को कितने भागों में विभाजित किया गया है एप्लीकेशंस के आधार पर। ओके फ्रेंड्स, तो मिलते हैं कल नई क्लास के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।
आशा करती हूँ आपको बहुत अच्छे से सब कुछ समझ आया होगा। दोस्तों अगर कोई भी पॉइंट आपको नहीं समझ आया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख भेजिए, और अगर आपके कोई भी सुझाव है तो हमारे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। और हमारे टेलीग्राम का ग्रुप नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप उसको ज्वाइन कर लेना। और फिर अगर आपकी कोई क्वेरी रहती है मैं आपको अगली वीडियो में उसे ज़रूर एक्सप्लेन करूंगी। थैंक यू, अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए।